हे, आज हम लोगों को पहले तो ये पता करना है कि आखिर Population Growth का मतलब क्या होता है, और अगर हमें Population Growth का मतलब समझ आ भी जाए तो हम Population Growth को एस्टिमेट कैसे कर सकते हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। स्टूडेंट्स, जब भी हम लोग एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के दौरान ये चेक करते हैं कि आखिर एक कंट्री में कितनी नई population ऐड हुई है और एक कंट्री में कितनी population छोड़ के जा चुकी है, तो जो ये स्पेसिफिक टाइम पीरियड में population में जो चेंज आता है ना, उससे हम कहते हैं Population Growth. ये जो Population Growth है, इसे एक्सप्रेस करने के, एस्टिमेट करने के दो तरीके हैं और दोनों के बारे में समझना आप सबके लिए काफी ज्यादा जरूरी है। तो सबसे पहले तो मैं आपको इन दो मेथड्स के नाम बताती हूँ, एब्सोल्यूट नंबर्स और परसेंटेज पर ईयर। सबसे पहले हम बात करेंगे एब्सोल्यूट नंबर्स के बारे में, क्योंकि ये काफी आसान है। दोस्तों, Population Growth को हम लोग एब्सोल्यूट नंबर्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं और इसको समझने के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। अब मान लीजिए कि नाइनटीन नाइंटी वन में इंडिया की population थी वन लाख, मान लीजिए, और टू थाउजेंड वन में जब चेक किया गया तब इंडिया की population मिली वन लाख टेन थाउजेंड। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि आप फटाफट मुझे ये बताइए कि आखिर इन दस सालों में इंडिया की population में क्या बदलाव आया है, तो जानते हैं आप बिना कोई टाइम वेस्ट किए फटाफट से मुझे बता देंगे कि इंडिया की population इन टेन इयर्स में टेन थाउजेंड से बढ़ गई है। तो ये कैसे निकाला आपने? आपने क्या किया? आपने टू थाउजेंड वन की जो population है उसमें से नाइनटीन नाइंटी वन की population को माइनस कर दिया, आपका आंसर आ गया टेन थाउजेंड। कितना सिंपल है ये। इसे ही हम कहते हैं एब्सोल्यूट नंबर्स। इसका मतलब क्या हुआ कि हमने नंबर्स की मदद से ये बता दिया कि पिछले दस सालों में इंडिया की population में कितना इंक्रीज और कितना डिक्रीज आया है। ऐसे ही अब मैं आपको सेकंड मेथड समझाती हूँ, जिसका नाम है परसेंटेज पर ईयर। इस मेथड में हम क्या करते हैं, हम हर साल population में जो बदलाव आता है उसे परसेंटेज की फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। डिफरेंस बस इतना ही है कि इस मेथड में हम हर साल की बात करते हैं और जितना भी population में इंक्रीज या डिक्रीज आता है उसे नंबर्स में नहीं परसेंटेज में एक्सप्रेस करते हैं। एग्जाम्पल के साथ समझ लेते हैं। आप वही पिछला एग्जाम्पल याद कीजिए, अगर इंडिया की population नाइनटीन नाइंटी वन में थी वन लाख और टू थाउजेंड वन में थी वन लाख टेन थाउजेंड, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ फ्रेंड्स कि इंडिया की population में हर साल वन परसेंट इंक्रीज आया है। हर साल इंडिया की population में वन थाउजेंड नए लोग ऐड हुए हैं। कितना सिंपल है ये। तो अब आपको ये दोनों मेथड समझ आ गए हैं। बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आप इस टेबल को ध्यान से देखिए। इस टेबल से आपको इंडिया की Population Growth से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। I am sure अब आप कॉन्फिडेंस के साथ किसी को भी ये बात कह सकते हैं कि आपको पता है कि आखिर क्यों इंडिया की population हर साल इंक्रीज हो रही है। आप इसका एस्टिमेट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, मैं आपको एक और बात बताना चाहूंगी, क्योंकि इंडिया की population इतनी ज्यादा है, इसीलिए पता है अगर इंडिया के एनुअल growth रेट में डिक्रीज आता भी है ना, तब भी वो इंडिया के लिए एक अच्छा साइन है, वो इंडिया के लिए एक पॉजिटिव इंडिकेटर माना जाएगा, क्योंकि इससे ये साबित हो जाएगा कि इंडिया में जो बर्थ कंट्रोल एफर्ट्स किए जा रही हैं वो सक्सेसफुल हो रही हैं। इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर यहीं खत्म होता है और नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको प्रोसेसेस ऑफ population चेंज के बारे में बताऊंगी। So students, thank you for watching.
I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए pustack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solutions, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.